हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BEGLA 136 English at the work place course के बारे में। आज की वीडियो एग्जाम पॉइंट व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा, प्रीवियस ईयर का सॉल्यूशन प्रोवाइड करूंगा, साथ ही साथ एग्जाम पैटर्न, Books और Notes भी आपको आज की इस वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड करूंगा। न केवल ये चीज़ें बल्कि आपको एक Guess Paper भी प्रोवाइड करूंगा जिससे आप लोग एग्जाम पॉइंट व्यू से तैयारी कर पाए। उसी के साथ Assignment और उसका सॉल्यूशन भी आपके लिए आज की इस वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड करने वाला हूँ। आपको करना है कि आज की इस वीडियो को एंड तक जरूर से देखना है ताकि आपको सभी पॉइंट क्लियर आउट हो, साथ ही साथ आपको ये भी पता लगे कि आपको कैसे और कहाँ से वो सभी पीडीएफ आपको डाउनलोड करने होंगे। वीडियो में बने रहे एंड तक जरूर से देखना, एक एक करके सभी पॉइंट्स क्लियर आउट करूंगा। और अगर आप हमारे चैनल पहली बार आए हो, मेक श्योर आप चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा लें ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। आई स्टूडेंट बात करते हैं एक एक करके सभी पॉइंट्स पर। फर्स्ट ऑफ ऑल बात करते हैं BEGLA 136 English at the work place, जिसका पेपर दिसंबर 2023 के टर्म एग्जाम में 28 तारीख को यानी कि 28 दिसंबर को होने वाला है। जिन भी स्टूडेंट का ये कोर्स है वो आप लोग ये वीडियो देख रहे हो तो आपके लिए तैयारी का जो पॉइंट है ना वो क्लियर आउट होने वाला है। मीन्स आपकी टेंशन खत्म होने वाली है। आपको करना क्या है, बस इस वीडियो को कंप्लीट देखना है। अब आइए बात करते हैं एक एक करके सभी पॉइंट्स पर। फर्स्ट ऑफ ऑल Books की बात कर लेते हैं। अगर आपने हार्ड कॉपी सेलेक्ट किया तो आपको बुक मिली होगी, अगर बुक नहीं मिली है तो आपको करना क्या है, सिंपली इस लिंक जो मैं प्रोवाइड करूंगा उससे आप लोगों को अपनी Books डाउनलोड करनी है। Books आपकी ब्लॉक वाइज हैं। ओवरऑल ये बुक आपकी 4 ब्लॉक में डिवाइडेड है जिसे आप इस प्रकार से एक्सेस कर पाएंगे। अब आगे बात करें इस पूरे ब्लॉक में आपको कितनी चीज़ें देखने को मिलेंगी। फर्स्ट ब्लॉक में आप देखिए 4 यूनिट यानी 4 चैप्टर्स हैं आपके। बाकी इंट्रोडक्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अदर ब्लॉक्स की जानकारी, ब्लॉक में क्या-क्या पढ़ना है वो आप देख सकते हैं। जैसे ब्लॉक 1 में आपका एक्सप्लोरिंग द जॉब मार्केट है, ब्लॉक 2 में preparing for job interviews, block 3 है skill for the work place and again skill for the work place part 2। Okay, इसके बाद में ब्लॉक इंट्रोडक्शन यानी कि ब्लॉक 1 का, उसके बाद में आपका यूनिट 1 स्टार्ट हो जाता है। और ये बुक का रहेगा। बाकी ब्लॉक 2 आप यहाँ से इजीली डाउनलोड कर सकते हैं, ये तो आप इजीली कर लेंगे, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा तो आप चेक कर पाएंगे। अब इसके बाद में मेन चीज़ आती है कि, अ, पढ़ना क्या है, बट उससे पहले पता है एक चीज़ आपको क्लियर आउट होनी चाहिए, वो पता है क्या है, एग्जाम का पैटर्न, पेपर का पैटर्न क्या रहने वाला है वो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। पेपर की बात करते हैं, 100 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर आने वाला है। ये रिसेंट जो एग्जाम हुए हैं जून 2023 के, उसका क्वेश्चन पेपर आपकी स्क्रीन पर है। अब पेपर कैसा आता है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। देखिए ओवरऑल पेपर आपका 7 प्रिंटेड पेज होते हैं, इसमें सॉल्यूशन इंक्लूड है इसलिए 20 पेज की पीडीएफ है। ओके, BEGLA 136 और ये पेपर चाहे आप बी ए जी के स्टूडेंट हैं, बी कॉम जी हैं, अगर आपके पास में ये कोड है तो आपका ये पेपर रहेगा। अब यहाँ पे मेन बात पता है क्या है, पेपर आपका सिक्स ग्रेड का कोर्स है, दैट मीन्स ये पेपर आपका हंड्रेड मार्क्स का होने वाला है। थ्री आवर्स ड्यूरेशन मिलेगी, यानी कि तीन घंटे का टाइम रहेगा जिसमें आपको ये हंड्रेड मार्क्स का पेपर अटेम्प्ट करना होगा। Minimum Passing Marks जो आपको रिक्वायर्ड होते हैं इस कोर्स में पास होने के लिए वो हैं थर्टी फाइव मार्क्स। पैंतीस नंबर आपको स्कोर करने कम से कम, उससे एक भी कम हुआ तो आप फेल हो जाएंगे। आपको कम से कम पैंतीस नंबर स्कोर करने हैं। ओके, अब क्वेश्चन पेपर की बात करते हैं। देखिए इसमें सारे क्वेश्चन आपके कंपलसरी हैं, दैट मीन्स कोई चॉइस आपके पास में नहीं है। पहला क्वेश्चन जो है जिसमें आप लोगों को, अ, simply fill in the blanks मिल रही हैं, जिसमें आप जो भी appropriate fill in the blanks है वो फिल करनी। और बहुत बेसिक क्वेश्चन है क्योंकि यहाँ पे दो ऑप्शन है, इसमें से एक आपको करेक्ट वाला फिल करना है, तो बहुत बेसिक हो जाता है। ओके, मैं आपको आंसर्स भी बता देता हूँ। जैसे ये वाला है, I have been this job so long that I feel my career is more और लेस स्टैटिक। स्टैटिक का मीनिंग होता है रुका हुआ, ठीक है। Okay, it is interesting to explore the possibility of different career options. And यहाँ पे एक क्वेश्चन भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, ऑल राइट, और ये आप देख लेंगे। अ, दूसरे क्वेश्चन की बात करें तो दूसरा क्वेश्चन आपको कुछ इस प्रकार से रहेगा जिसमें आपको जो वर्ड्स दिए जाएंगे उस पर आपको सेंटेंस बनाने हैं। इन वर्ड्स का यूज़ करके आपको सेंटेंस क्रिएट करने हैं। जैसे फर्स्ट वर्ड है कंटेम्प्रेरी, उसके बाद में सेकंड है डिजिटल, थर्ड है एसिस एंड फोर्थ है ट्रांसमिट एंड फिफ्थ वन है कॉन्वे। इनका उपयोग करके आपको कुछ इस तरह से सेंटेंस बनाने हैं। जैसे कंटेम्प्रेरी का क्या होगा, in the art gallery the curator showcase a collection of contemporary painting that capture the spirit of modern times. इसी प्रकार से अनदर वन आप यहाँ से देख सकते हैं। मैंने दो दो एग्जाम्पल आपके लिए लिए हैं जो आपके एग्जाम पॉइंट व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। सेकंड जो आपका डिजिटल है उसमें आप देख सकते हैं the world has experience a rapid shift to digital communication with emails replacing traditional letter. इसमें सिंपली बात यह है कि अब हम जो पहले लेटर वाला दौर था पत्रों का, हम उससे निकल के बहुत तेज़ी के साथ ईमेल पर शिफ्ट होते जा रहे हैं। ओके, बाकी भी आप स्पीड अप में देख लेंगे। ओके, थर्ड की बात करते हैं। इसमें आपको रीराइट करने सेंटेंस एक्टिव वॉइस से पैसिव वॉइस बना के। Okay, rewrite the following sentence changing them from active voice to passive voice. देखिए पैसिव वॉइस बनाने में आपके रूल्स चेंज होते हैं और सिंपली आपको सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट बनाने हैं और ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट। मैं वैसे एक काम करूंगा, आने वाले टाइम में आपके लिए इस पर वीडियोस बनाऊंगा जो शॉर्ट्स रहेंगी आपकी, अ, इंग्लिश की जो ऐसे, अ, टर्म्स रहती हैं जैसे active voice, passive voice, tense की। वैसे तो आपको यूट्यूब पे बहुत सारे चैनल मिल जाएंगे जिस पे ये वीडियोस हैं।
बाकी आने वाले टाइम में आपको इन पर भी वीडियोस मिलेगी। और इसमें आपको देखिए पाँच क्वेश्चन हैं और हर एक क्वेश्चन दो मार्क्स के दस नंबर के ये क्वेश्चन आपका रहता है। ओके, उसके बाद में फिल इन द ब्लैंक्स आपको देखने को मिलती हैं। ये दस नंबर का एक एक नंबर का हर एक क्वेश्चन है। इसके बाद में अनदर क्वेश्चन की हम बात करें, क्वेश्चन नंबर फोर है हमारे पास में, जो कि दस क्वेश्चन आपको करने हैं। Write short note on the following around 150 word each, और हर एक क्वेश्चन आपका जो रहेगा, सॉरी दस नंबर का एक क्वेश्चन है, ट्वेंटी मार्क्स के दो क्वेश्चन आपके हैं। यहाँ पे देखिए पार्ट वन है characteristic of work ethics and part two है स्टेज ऑफ प्रेजेंटेशंस। आपको कुछ इस प्रकार से लिखने होते हैं। आप चाहें तो एस एस पी ले सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ताकि आपको तैयारी हो जाए। खैर उसके बाद में जो फिफ्थ क्वेश्चन है वो है prepare a CV, brief CV, जिसे करिकुलम विटेज कहते हैं, और ये आपको आनी चाहिए बिकॉज जितने भी लेटर्स वगैरह आते हैं या जॉब से जॉब मेमोरेंडम्स वगैरह पूछे जाते हैं उसमें CV बनाने को देते हैं, तो आपको ये आनी चाहिए। बहुत सारे एग्जाम पॉइंट से काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। खैर इसमें for a job that you wish to join, organise your point under various heading like education qualification, professional qualification etcetera. Ten marks के ये आपका आता है, तो कैसे लिखना है वो समझ लीजिए। फर्स्ट करिकुलम वाइज यहाँ पे इस प्रकार से भी लिखेंगे। पर्सनल इन्फॉर्मेशन में आपका नेम आएगा फर्स्ट, एड्रेस आएगा, कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन आएगी। उसके बाद में अगर आपका लिंक्डइन प्रोफाइल है तो वो आप ऐड कर सकते हैं, लिंक दे सकते हैं, यूआरएल वगैरह। अगर नहीं है तो इसे आप ब्लैंक छोड़ सकते हैं, बिकॉज आज के टाइम पे अगर आप जॉब से रिलेटेड बनाए तो लिंक्डइन प्रोफाइल काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है, जो आपकी जॉब में काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्टर अदा करता है। उसके बाद में ऑब्जेक्टिव आप यहाँ पे शेयर करेंगे कि आपका ऑब्जेक्टिव क्या है। उसके बाद में एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में आप अपनी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन कुछ इस प्रकार से मेंशन करेंगे। ऑल राइट, उसके बाद में प्रोफेशनल एक्सपीरियंस, बिकॉज जॉब्स में ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो इस प्रकार से आप ये भी मेंशन करेंगे। ओके, इसके बाद में स्किल्स आप अपनी बताएंगे, टेक्निकल स्किल्स, सॉफ्ट स्किल्स, ये आपको मेंशन करना है। उसके बाद में सर्टिफिकेशन आप यहाँ पे क्लियरली बताएंगे, ओके, कि आपका सर्टिफिकेट किस चीज़ में है और कौन सी ऑर्गेनाइजेशन इशू किया और कब इशू किया, वो आप यहाँ पे क्लियरली मेंशन करेंगे। मतलब कुछ इस प्रकार का फॉर्मेट रहता है। एंड उसके बाद प्रोजेक्ट जिस पे आपने काम किया है, एंड अवार्ड एंड ऑनर यहाँ पे मेंशन करेंगे। लैंग्वेज जो आपकी मेनली रहती है वो आप मेंशन करेंगे, एंड रेफरेंस। ओके, तो ये आपका इस प्रकार से जो आपका CV रहेगा वो होना चाहिए इस क्वेश्चन के लिए। ऑल राइट, उसके बाद में जो सिक्स क्वेश्चन है हमारे पास, ये भी टेन मार्क्स का आपका रहेगा, जिसमें प्रिपेयर करना होगा आपको एप्लीकेशन लेटर, जो कि बेसिकली एक रिस्पॉन्स रहेगा एडवर्टीजमेंट का, जो कि एक न्यूज़पेपर में निकली थी, post of sales manager in a corporate firm. ठीक है, उसके लिए आप अपने रिस्पॉन्स दे रहे हैं, मीन्स आप अप्लाई करने के लिए एक लेटर लिख रहे हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आप अपने नेम, एड्रेस और जो भी सिटी, स्टेट और कोड है वो मेंशन करेंगे। Email ID and phone number optional रहते हैं तो आप ये भी मेंशन कर सकते हैं, वैसे एंड में देना ज़्यादा बेस्ट रहता है। उसके बाद डेट और जिस भी ऑर्गेनाइजेशन का जो लेटर था, जो भी नोट था, वो आप मेंशन करेंगे उनके बारे में। ओके, ऑल राइट। उसके बाद में सैल्यूटेशन एंड देन आप स्टार्ट कर देंगे लेटर को कुछ इस तरह से। ओके, एंड उसके बाद में sincerely and your name, that's it. All right. इसके बाद में अनदर वन जो लास्ट क्वेश्चन हमारा सेवन्थ क्वेश्चन है, सॉरी, उसमें आपको लिखना है you are planning to appear for an interview for the position of business development executive in a reported marketing firm. Write out 10 question you expect to ask and your answer to those question. Simply say that कि यार आपको 10 क्वेश्चन प्रिपेयर करने हैं इंटरव्यू के लिए और उनके आंसर्स भी आपको लिखने हैं। जैसे ही फर्स्ट क्वेश्चन है, question, can you provide an overview of your experience in business development and your key achievement in previous role. कुछ इस तरह के क्वेश्चन हो सकते हैं। और जो भाई जॉब के लिए तैयारी कर रहे हो ना, उन क्वेश्चन को भी, ये वाले क्वेश्चंस भी कर लेना, हो सके कि यार आपसे जॉब के टाइम पे ऐसे क्वेश्चंस पूछ ले जाएँ। Okay, all right. Another question की ओर बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 है, जिसमें आपको write an outline of a presentation on the following topic. आपको एक Presentation लिखनी है और टॉपिक है आपके पास में creation of gender awareness at the work place, और ये भी 10 मार्क्स का आपका रहने वाला है। तो Presentation आपकी कुछ इस प्रकार से रहेगी। पहले आपका ये इंट्रोडक्शन पीरियड होता है, उसके बाद में इंट्रो, इसके बाद में आप ओपनिंग लिखेंगे कुछ इस प्रकार से, एंड आप डिफाइन करेंगे कि भाई, और साथ ही साथ इंपॉर्टेंस बताएंगे जेंडर अवेयरनेस की। ऑल राइट, इसके बाद में बेनिफिट्स पे बात करेंगे, एंड उसके बाद फोर्थ पॉइंट होगा challenges and achieving gender awareness. उसके बाद में जो आपका फिफ्थ पॉइंट रहेगा वो स्ट्रेटजीज पर रहेगा, क्रिएटिंग जेंडर अवेयरनेस। एंड इसके बाद सिक्स पॉइंट रहेगा case studies and success stories about this. And seventh point आपका रहेगा overcoming resistance and encourage participation. Eighth point जो आपका रहने वाला है वो एक्शनेबल स्टेप्स फॉर ऑडियंस रहेगा। And ninth step question answer session होगा। एंड लास्ट वन क्लोजिंग होगी, जो आपकी समरी और की पॉइंट्स के साथ रहनी चाहिए, जिसमें आपकी समरी होगी, कॉल ऑफ एक्शन रहेगा, साथ ही थैंक्स करेंगे और आपका ये क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। तो कुछ इस प्रकार से आपका ये बिगई सॉरी BEGLA 136 का पेपर रहता है। मैंने सॉल्यूशंस पे भी बात की है ऊपर ऊपर से, बिकॉज अगर मैं ज़्यादा डिटेल में जाऊंगा तो ये वीडियो बहुत लॉन्ग हो जाएगी, जिससे आप लोगों को टाइम ज़्यादा देना पड़ेगा। मुझे ये क्वेश्चंस आपको बताने थे किस प्रकार का पेपर आता है, क्वेश्चंस आपके साथ में ऊपर डिस्कस करने थे। अगर आपको लगता है कि ये क्वेश्चन प्रॉपर वे में आपको समझाने हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा जिसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ही अच्छे से कवर कर लिए जाएंगे।
फिलहाल आपको इन्फॉर्म करना था पेपर कैसा आएगा और मटेरियल आपके साथ में शेयर करना था, because आप लोग ग्रेजुएट स्टूडेंट हो और ये पेपर मुझे लगता है कि अगर आपको मटेरियल वही सही रूप से प्रोवाइड कर दिया जाए तो आप अच्छे से इस पेपर की तैयारी कर सकते हैं। बाकी कोई भी क्वेरी रहती है, कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला हुआ है, कमेंट कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो, वहाँ पे अपनी क्वेरीज को कभी भी पूछ सकते हो। साथ ही आज की इस वीडियो में तो इतना ही। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए कमेंट करके जरूर बताना। और हाँ, आपका ये पेपर कैसा होता है, इनमें से क्वेश्चन आते हैं प्रीवियस ईयर और Assignment से, तो आप लोग कमेंट करके जरूर से रिस्पॉन्स देना कि सर इसमें से क्वेश्चन आए हैं, ये वीडियो हेल्पफुल रही है या नहीं, आने वाले टाइम में आप जरूर से बताना। बाकी आज की इस वीडियो में इतना ही। पसंद आई तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर यही कमेंट करके जरूर से बताना। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक और अपडेट एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय दोस्तों।